तो मूवी के स्टार्ट होते ही हमें गाउं दिखाया जाता है जहां के लोग हंसी कुशी अपनी जिन्दगी गुजार रहे थे उसी गाउं में रहने वाला एक लड़का भी हमें दिखाया जाता है जिसका नाम थौर्फिन होता है तॉर्फिन उसी गाव में रहने वाली एक लड़की को बहुत ज़्यादा पसंद किया करता था पिर एक दिन वो उसी लड़की से मिलने के लिए कैटल एरिया में जाता है जहां पर वो दोनों बहुता टाइम साथ गुजारते हैं तॉर्फिन का भाई उस आदमी को दीखती हुई उसके पास जाता है तबी हम नौटिस करते हैं कि वो आदमी किसी इनसान जैसा नहीं दिख रहा था क्योंगे उसके दाथ बिल्कुल किसी वुल्फ जैसी थी और तो और उस आदमी का नाम भी वुल्फ स्टैन था अबी वो बच्छा यनि थॉर्फिन का भाई वुल्फ स्टैन से बातें कर रहा होता है कि तबी अचानक से जंगल से बहुत सारे वेर वुल्फ आ जाते हैं इने देखकर वो बच्चा बहुत जर डर जाता है और उसके होश उड़ जाते हैं क्योंकि उसकी मौत उसकी बिल्कुल सामने होती है अब अचानक वुल्फ स्टैन अपने दांतों को बाहर निकालता है और यहां पर हमें नहीं दिखाया जाता कि क्या हुआ बस अब थौर्फि कर दीती हैं और एक ही करकी सबें लोगों को मारने लगते हैं वो वियर वॉल्फ उस एरिया में भी गुस जाते हैं जहां पर थौर्फिन और उसकी फ्रेंड थी अब थौर्फिन उन्हें देखकर खुट चुप जाता है लेकिन उसकी फ्रेंड वही पर ही रह जाती है जिसक पर थौर्फिन केडल एरिया से बाहर आता है और अपने भाई को आवाजी लगाने लगता है लेकिन उसे अपना भाई कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा था क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं कि थोड़े टाइम पहले ही कुछ वियर वॉल्फ ने उसे मार डाला है यहां पर जहां पर वो देखता है कि उसकी फादर बहुजदा इंजर ढालत में वहां पर पड़े हुए हैं तब थौर्फिन के फादर उसे मांसे भाग जाने के लिए बोलते हैं क्योंकि यहां पर बहुत खत्रा है लेकिन इतनी ही देर में वहां पर एक वेर वॉल्फ आ जाता है जि वो नीचे गिर कर भी होश हो जाता है जब थौर्फिन को होश आता है तो उसके सामने गाउं का चीफ और एक चर्च के फादर होते हैं और वो थौर्फिन को बताते हैं कि अब तुम बिलकुल अकेले रह गए हो क्योंकि तुमारी पूरी फैमली को वेर वॉल्फ ने मार डा जाते हैं लेकिन तभी उनकी पास चार बहादूर आदमी आते हैं और इन चारों को चीफ नहीं बुलाया था क्योंकि ये वारियर्स थे उन में सीनियर आदमी का नाम हॉल था और बाकी उसकी साथी थे अब यहां पर चीफ उन चारों को एक टास्क देते हैं कि वो जंगल प पर जाता है वो जिन्दा बचकर वापिस नहीं आता और मारा जाता है लेकिन अब क्योंकि वो इस एरिया की सबसे ज़्यदा बहादूर इनसान थे इसलिए वो इस बात से नहीं डरती अभी वो लोग अपने मिशन के लिए जाने ही लगते हैं कि तौर्फिन वहां पर आ जा जाता है कि ये तौम्हारे फादर का था इसके बाद ये लोग अपने मिशन पर जाने के लिए आगे बढ़ते हैं जहां पर इनका एक और साथी भी इन्हें जोईन कर लेता है इसके बाद ये लोग अपनी मंजिल पर जाने के लिए अपनी सफर पर निकल पड़ते हैं अब चलते चलते वो उसी जंगल में पहुन जाते हैं जहां से उन्हें गुजर कर जाना था आगे जाने पर उन्हें एक बच्चे की डड़ बाड़ी वहाँ पर दिखाई दीती है जो कि ट्रीसी लटके हुई थी उस ड़ड़ बाड़ी का बहुत ही बुरा हाल था क्योंकि उसके जिसम से सारा मास गाइब था अब थौरफिन उस ड़ड़ बाड़ी को गोर से देखता है तब उसे पता चल जाता है कि ये उसके बाई की ड़ड़ बाड़ी है जिसे देखकर थौरफिन बहुत ज़दा पैने कर जाता है और उसे वामिर सोने लगती हैं इसके बाद ये लोग फिर से अपनी सफर पर आगे बढ़ जाते हैं अब इसी तरह चलते चलते उन्हें रात हो जाती है इसलिए वो लोग आग जलाकर वही पर बैठ जाते हैं रात गुजारने के लिए जहां वो सबी आपस में बातें करने लगते हैं एक दूसरे को अपने अपने बारे में बताने लगते हैं अब कुछ टाइम बात बाकी सब तो सो जाते हैं लेकिन हॉल जाग रहा था उसे नीन नहीं आ रही थी तब इस थौर्फिन को एक नाइट में राता है जिसकी वजह से उसकी आँख खुल जाती है इसकी बाद वो हॉल के पास बैट कर उसे बातें करने लगता है लेकिन तबी अचानक से उन्हें फ्लोट बजने की आवाज सुनाई दीती है तब वो दोनों जल्दी से उठते हैं और चेक करने के लिए जाते हैं लेकिन आगे जाकर वो देखते हैं कि वहाँ पर तो वॉल्फ स्टेन बैटा हुआ है और वही था जो फ्लूट को बजा रहा था और तबी अचानक से वो अपने बाकी साथियों यानि वियर वॉल्फ को भी वहाँ पर बुला लेता हैं जो कि हॉल और थोर्फिन पर हमला कर दी अब इस हलचल की वजए से बाकियों की भी आंग खुल जाती है और वह सब भी वियर वॉल्फ से लड़ने लगते हैं उनका मुकाबला करते हैं अब जो दूसरा सीनियर वॉर्यर होता है वह बहुत सारे वियर वॉल्फ को मार डालता है लेकिन इसी बीच वह सारे वियर वॉ तुमारे भी जान बच जाएगी अब क्योंकि वह मरना तो नहीं चाता था इसलिए वह इस ओफर को अकसेप्ट कर लीता है अब वॉल्स टैन ऐसा ही करता है जैसा उसने कहा था वह से काट लीता है और उसे भी वियर वॉल्फ बना दीता है उदर हॉल कहता है कि अब हमें यह से जाना जाएए जिस पर तॉर्फिन जवाब दीता है कि मैं बागी की दो वॉरियर्स को लिए बगएर यहां से नहीं जाओंगा यह कहकर तॉर्फिन अकीला ही उन्हें ढूरने के लिए चला जाता है फिर कुछ टाइम की बात उन्हें ढूंडते हुए वह एक केव में जा पहुँचता है जहां पर सारे वियर वॉर्फिन अपना एक वॉरियर्स साथी मिल जाता है वह उसके हाथ खोलता है और उसे वहां से ले जाने लगता हम लेकर उस केव से बाहर आने में कामयाब हो जाता है अब वो सीनियर वारियर बहुत ज़दा इंजर था इसलिए हॉल कहता है कि हमें इस वारियर को यही पर छोड़ कर आगे बढ़ना चाहिए तब दूसरा वारियर कहता है कि नहीं यह फैसला ठीक नहीं होगा हमें इसे भी अपने साथ ले जाना होगा तब वो लोग अपने उस जखमी साथी को सहारा दे कर आगे बढ़ते हैं अब चलते चलते उन्हें काफी टाइम हो जाता है और फिर वो एक घर के पास पहुंचते हैं वहाँ पर वो एक आदमी और एक औरत को देखते हैं जो दोनों हस्बंड वाइफ थे इसके बाद ये लोग उस कपल से हेल्प मांगते हैं अब पहले तो वो आदमी उनकी मदद करने से इंकार कर देता है लेकिन फिर उनके काफी इंजिस्ट करने पर वो मान जाता है वो कहता है कि मेरे वाइफ तुमारे साथी की इंजरी को ठे कर देगी क्योंकि ये बहुत सारी ड्रेमेडीर्स को जानती है इसके बाद वो दोनों हिस्बिंड वाइफ उनने घर की अंदर ले जाते हैं घर की अंदर जाने के बाद हौल और वो आदमी हत्यारों की दारों को तेज़ करने के लिए चले जाते हैं और वो औरत उन बागी वारियर्स को खाना देती है लेकिन खाने में तो जहर था जिसे खाकर एक वारियर तड़पने लगता है उदर वो आदमी जो हॉल के साथ गया होता है वो अभी हॉल से लड़ने लगता है जो कि काफी इंजियर्ट थी और उन्हें बादा गया था उदर वो वारियर्स तड़प रहा होता है जहर की वज़ा से लेकिन तबी उसकी चेस्ट पर आकर दो एरो गुस जाते हैं और वो एरो वुल्फ स्टैन चला रहा था फिर वो सीनियर वारियर्स को भी एक एरो से मार कर उसे इंजियर्ट कर दीता है अब उनकी वो दोनों वारियर्स साथी मारे जाते हैं और हॉल जो कि बहुत ज़दा इंजियर्ट था और इतनी ही दिर में वहाँ पर बहुत सारे वियर्वॉल्फ आ जाते हैं जो थोर्फिन और हॉल पर हमला कर दीती है वो दोनों काफी बहादुरी से काफी दीर तक उनसे लड़ते रहते हैं और दो वियर वॉल्फ्स को वो जान से मारने में कामयाबी हो जाती है उन्हीं मारने के बाद वो दोनों वहां से भागनी लगती है लेकिन तब ये चानक से वुल्फ स्टेन हॉल पर एरो मार कर उसे बहुत ज़दा इंजर्ट कर दीता है ये देखकर थॉर्फिन काफी घुबरा जाता है और चेलानी लगता है अब हॉल थॉर्फिन को कहता है कि प्लीज तुम यहां से भाग जाओ अपने जान बचा कर क्योंकि मैं तो बहुत ज़दा जखमी हो गया हूँ और वैसे भी थुड़ी दिर के बाद मैंने मर ही जाना है तब थॉर्फिन हॉल की ये बात मान लेता है और वहां से भाग जाता है उसकी जाने के बाद वुल्फ स्टेन हॉल पर बहुत सारे एरोस चलाता है भागते भागते थॉर्फिन के सामने रॉक्स आ जाती है और वो उन चटानों पर चरना शुरू कर दीता है कभी गिरते कभी सबलते वो किसी ना किसी तरह करकी चटान के उपर पहुन जाता है अब उसकी आंकों के बिल्कुल सामने एक कैसल था जो कि उसे केंग का था इन्हें जिसके पास चीफ ने उन्हें भीजा था अब थॉर्फिन उस कैसल के अंदर जाता है जो कि बिल्कुल वेरान था और वहाँ पर कुछ वियर वॉल्फ भी थे जो कि उसे चुप चुप कर देख रहे थे आगी जाने पर थॉर्फिन वहाँ पर वॉल्फ स्टेन को देखता है वो थॉर्फिन को देखकर हसता है और कहता है कि आगी तुम किंग तुम्हारा ही वेट कर रहा है जल्दी करो और चट पर जाओ अब थॉर्फिन आगी बढ़कर सेडियां चड़ने लगता है लेकिन उन सेडियों पर भी वियर वॉल्फ बैटे हुए थे अब थॉर्फिन चट पर जाता है जहां पर वो किंग को पाता है अब यहां पर हमें ये बात रिवील होती है कि ये सब की पीछे किंग का हाथ है वो सारे वियर वॉल्फ किंग के ही साती है जिने किंग ने अपने महल में रखा हुआ है इसके बाद किंग थॉर्फिन को नीची बेस्मेंट में ले जाता है जहाँ पर हॉल जखमी हालत में बंदा हुआ था मतलब ये कि इतना इंजर्ड होने की बाबा जोद भी वो भी जिन्दा था अब यहाँ पर एक और सीक्रेट रिवील होता है और वो ये कि हॉल असल में किंग का ही बेटा है लेकिन अपने फादर की इनी जी फरकतों की वजेशी वो घर चोड़ कर चला गया था वो अपने फादर की अगेज्ट था इसलिए उसने अपने फादर से बगावत का इलान कर दिया और इसलिए वो अब तक उन वेयर वल्फ को मारता आ रहा था एक वारियर बन के अब यहाँ पर वुल्फ स्टैन थॉर्फिन को भी वही ओफर दीता है कि तुम भी हम जैसे यानी वियर वुल्फ बन जाओ या फिर मर जाओ अब थॉर्फिन खुद को जिन्दा रखने के लिए उन लोगों जैसा बनने के लिए एगरी हो जाता है लेकिन हॉल उसे ऐसा करने से मना करता है जिस बात पर किंग अपने ही बेटे यानी हॉल की मुमे तलवार गुसा कर उसे जान सिवार डालता है इसके बाद वुल्फ स्टैन थॉर्फिन को काट कर उसे अपने जहसा ही यानि वियर वुल्फ बना देता है अब थॉर्फिन उड़ता है और हॉल की मुसे तलवार निकालता है वो उस तलवार से वुल्फ स्टैन का हाथ काट दीता है इसके बाद वो चत पर वहां जाता है जहांपर किंग खड़ा था अब वुल्स टैन भी उसके पीछे पीछे जाता है लेकिन यहांपर तॉर्फिन उसे जान सिवार डालता है यानि अभी वो इनसान ही था इसके बाद वेरवुल थॉर्फिन पर अटेक कर दीती हैं लेकिन काफी टाइम तक लड़ने की बाद थॉर्फिन बहुत सरे वेरवुल्फ को मार डालता है लेकिन तभी अचानक सी वहाँ पर दो बड़े बड़े खतरनाक वेरवुल्फ पीछे से आ जाते हैं थॉर्फिन को पकड़ लीती हैं और उसे बेस्मेंट में ले जाते हैं जहां पर किंग थॉर्फिन को मार मार कर उसका बुरा हाल कर देता है लेकिन तभी थॉर्फिन उड़ता है और वो किंग को काट कर उसे भी वेरवुल्फ बना देता है याने कि अब किंग भी एक वेर वुल्फ बन गया था इसके बाद थौर्फिन हीमत करता है और बचे हुए वेर वुल्फ को भी मार डालता है इसके बाद वो किंग का गला काट कर उसका सर अपने हाथ में पकड़ कर बाहर निकलता है फिर वो कैसल की तरफ देखता है जहां पर अब कोई भी नई था क्योंकि उसने सारे वेर वुल्फ को मार दिया था अगली सिन में थौर्फिन किंग के सर को अपने गाउं लेकर पहुन जाता है जहां पर वो चीफ को भी बताता है कि मैंने सारे वेर वॉल्फ को मार दिया है और वो चीफ के सामने ये तलवार फिंकती हुई कहता है कि बस एक आगई वेर वॉल्फ बचा है और वो वेर वॉल्फ कोई ओर नहीं बलकि मैं हूँ और तबी चीफ तलवार उठा कर THORFIN का गला काट कर उसकी बोड़ी से अलग कर दीता है फिर वो वहाँ पर नारे लगाने लगता है कि थॉर्फिन हमारा हीरो है वहाँ मुझोद सारे लोग भी ये नारा लगाने लगते हैं कि थॉर्फिन हमारा हीरो है इसी सीन के साथ ये मूवी अई पर एंड हो जाती है थेंक यू पर वाचिंग